उपग्राफ के लिए आप लोग बता है कि जो भी ग्राफ दिया हुआ है उसका एक एच, एच कोई तो निखा रहे हैं सब ग्राफ को इहां रखना, उपग्राफ का जो नोटेशन है वावस में क्या है, एच है उपग्राफ का नोटेशन, तो एच वोला पार्ट कहीं भी हो सक तो इसका ग्राफ है, क्या नहीं होगा, पस यह ध्यान रखना है कि जो नहीं होगा न, वो अगर ग्राफ जीम अगर V5, V6 मिला होगा है न, तो उसके अंदर V5 को और किसी और से नहीं मिला सकते हो, V5 को V6 से हैं तो मिलाओ या फिर छोड़ दो, एक ही जब सिरसल होगे, तो कहां से मिला होगे, नहीं मिला पाओगे न, तो उसके अंदर नहीं मिलेगा हो, ठीक है? अब एक पार्ट होता है, इस ही रिलेक्टेड ही है, स्वयम पूरक ग्राफ, एक होताब हमारे पास में पार्ट, स्वयम पूरक ग्राफ, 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 स G equals to VE, एक स्वयम पूरक ग्राफ कहलाता है, स्वयम पूरक ग्राफ, स्वयम पूरक ग्राफ कहलाता है, एक स्वयम पूरक ग्राफ कहलाता है, एक स्वयम पूरक ग्राफ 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 ग तुल्यकारी ग्राफ हो, अब सम्झों इसके डिटेल, आर हमसे पहले देख लो, देख लिए ना, स्वैंपूरा ग्राफ के लिए, पहले बाद होना चीए, सरल ग्राफ, सरल ग्राफ तो होना ही चीए, यानि विदाउट एनी लूप, विदाउट एनी पैरिलर एजेज, यह सरल ग्राफ होने के लिए इसके अंदर पास भी नहीं होना चीए, और समाना अंतर कोरी भी नहीं होने चीए, तो यह क्या हमारे पास में है, स्वैंपर ग्राफ के लिए पहले बात होना चीए, सरल ग्राफ, दूसरी बात, सरल ग्राफ के बाद में जो ग्राफ दिया हुआ है उस graph का जैसे मानला आपका suppose करो कि g दिया हुआ है तो एक g तो दिया हुआ है आपको क्या बनाना है g बार बनाना है और दोनों के लिए चेक करना है कि g और g बार आपस में क्या होने चाहिए तो लेकारी होने चाहिए तो लेकारी मतलों क्या हो गया वही तीन condition फिर से satisfy होने चाहिए, तीन condition कॉनों से हो जाएगी फिर से होई, कि number of vertex दोनों गाफ में समान, number of axis वो भी दोनों गाफ में समान, और number of degree, यानि total vertex कि जो अपन degree निकालेंगे, उन सब का जब योग करोगे, वो बराबर होना चाहिए, दूसरे वाले graph के अंदर इन सब के degree का योग के, अगर ये होगा तो आप लोग कहोगे, कि इसका वंदू क्या होगा, कि graph दोनों कैसे है, तो लिकारी graph है, या तो लिकारी graph नहीं है, दो ही तो condition होता है, या तो होगा या तो लिकारी graph नहीं होगा, ठीक है, देख लाड़ा हम से देख लिए, तो ये है तो लिकारी ता graph देखने के लिए, लेकिन आपको देखना है इसके अंदर, आपको स्विम पूरा graph देना, आपको देखना है आपको तो, तो elled Rank Zone को नहीं मिले हैं उसको मिलाना है किसके अंदर जी बार मी आप मालकि वी वर्ण डी 2 वी अरकी से से मिला हुआ है तो वीवन को अलावा से मिलआना है आपको अब मिलने का बाद में क्या बन जाएगा घरपंदो नसुमा के लिए यह किभा ठीक है, देखो क्वेशन देखते हैं एक, यदी, एक क्वेशन देखरे हैं अपन, यदी, ग्राफ, G कोईस तो, VE, V1, 2, 3, 4, यह पहले से दिया हुआ है, यह तो है, V1, यह है, V2, यह है, V3, यह है, V4, V1, V2, V3, V4, E1, E2, E3, नाम भी है इसका दिया हुआ, E1, E2, E3, हो, तब, अब इस ग्राफ का पने, यह ग्राफ दिया हुआ है, तब, G वार, इकोईस तो, VE, आप देखो, अपन, G वार बना रहे हैं, इस ग्राफ के लिए, भाई, ग्राफ, G जो है, यह पहले से ग्राफ के लिए, पहले से ग्राफ के लिए, आपको तो, इसका बनाना पहले, पहले, G वार, ठीक है, G वार ऐसा, एक नेक तो, गिवन होगा, जब तक, G वार नहीं बना पाओगे, पहर, G तो होना चाहिए, ना, या फिर, अपर, G वार नहीं होता, तो, आगे, अपन, नेक्स कुस्न होई करेंगे, ठीटिकल बेस के कोश्चन आजाए, जैसे, जैसे, दिकीजिए कि, C 5 ग्राफ, स्वाइन पूरा ग्राफ है, C 7, K 4, अचा, C बगर या, इसा तो, सही सलामत होना चाहिए, ना, वह, K N तो होता है, पूर्ण ग्राफ, C होता है, अपन दिखाते हैं, साइकल वाले पार्ट को, चक्र, तब G वार, G वाला पार्ट आपको बनाना है, तो देखा, V1, V2 से मिला हुआ है, तो देखा, V1, V2 से मिला हुआ है, तो जब V1, V2 से मिला हुआ है, या, V1 को मिलाना है, V4 से और V3 से, या, इसको मिलाना है, V3 से, और इसको मिलाना है V4 से V4 देखो V4 जो है V3 से मिला हुआ है और पस इसी से मिला हुआ है यानि V4 को मिलाना एक तो V1 से मिल गया V4 को मिलाना एक V2 से जो मिला दिये V1 देख लो V1 को मिलाना है V3 से मिला चुके हो V1 भी तो V3 से मिला चुके हो यान इस वाले पार्व पी देगो, मिला चुके हो यही होगा इसके लिए और किसे क्या मिलाना है, बाला देगो V3 देख लो, V3 भी हुआन बाला है V2 को बाले V4 सो मिलाना है, बाला मिल गया, तो यह ग्राफ क्या है इसके लिए, जी वारी को बस्टू V ये वाला पार्ट, अब इसके लिए तू लिका रहता है कि जांच कर लेते हैं, तथा ग्राफ G equals to VE में सिर्षों की संख्या, कितनी इसके अंदर सिर्षों की संख्या? चार है, तथा ग्राफ G equals to VE, अच्छा V को बार में कैसे दिखाओगी, इसके अपन V लिखा देते हैं, G equals to VE में सिर्षों की संख्या, कितनी इसके अंदर सिर्षों की संख्या? कितनी इसके अंदर सिर्षों संख्या? चार है, तथा ग्राफ G equals to VE में कोरों की संख्या देखो टोटल कितनी है? 1, 2, 3, कोरों की संख्या, कोरों की संख्या टीन है, तथा ग्राफ G बार में भी कोरों की संख्या, कोरों की संख्या टीन है, उसमें भी टीन है, इसमें भी देखो टीन ही है, इसमें भी दिकत है नहीं, अब देखो, V1 की 2, इसमें देखो V1 कितनी है, देखो 2 होगे, इस वाले पार्ट के अंदरे भी, टोटल देखोगे, अगर मानलो, अच्छा, सिंपल तुलिकारी ग्राफ अगर आपको नहीं दिखाना है, ना, मानलो, ये वाला ग्राफ आपको आश्में दिया हुआ था, ठीक है, तुलिकारी ग्राफ जब अपन सिंपल देखते हैं, तो अपन प्रोपर्टी और चोथी प्रोपर्टी लगाते थे, बागि तुलिकारी ग्राफ की प्रोपर्टी नमर तीन ही सही है, सटिस्फाई करेगी, इसमें कि आपन पहले स्विम पूरा ग्राफ देखने हैं, इसके अदर स्विम पूरा ग्राफ देखने के लिए तुलिकारी देखेंगे, तो लिकारी तीनों कंडिशन सिंपल दों कंडिशन होगी, तथा, ग्राफ ग्राफ जी कोईस्टू वी इए में सभी सिर्सों की कोटियों का योग, किसने इसके अदर कोटियों का योग, एक, दो, चार और दो च्छे, इसके लिए दो दो चार दो च्छे, तथा, ग्राफ जी बार में भी, जी बार में भी, सिर्सों की कोटियों का योग, सिर्सों की कोटियों का योग, छे है, अर्थात, यह ग्राफ, कह लिखाएंगे, अपन, स्वयम पूरक ग्राफ है, स्वयम पूरक ग्राफ है, वह स्वयम पूरक ग्राफ है, प्र दो इसके लिए, ठीक है अब कुछ question होते हैं इसी स्वेंपूर ग्राफ के लिए theoretical waste question theoretical waste question कैसे उन समयपन आप डायट चेक करेंगे कि स्वेंपूर ग्राफ है या स्वेंपूर ग्राफ नहीं है उन समयपन डायट चेक करेंगे जैसे उन में question हमारे पास में यह है C5 एक C5 ग्राफ एक स्वेंपूर ग्राफ है अथ्वा नहीं अथ्वा नहीं यह आपको इसका नहीं यह दिखाना है कि जो C5 होता है वो स्वेंपूर ग्राफ है यह स्वेंपूर ग्राफ नहीं है तो सब्सक्राइब तो आपको V3 से V3V4 से इसे तरीगे से लास्ट अला फिर से जाकर पहले नमбरवाली कंता है सब्सक्राइब तो इतो चक्र का निर्मान करेगा। फिर लाशला क्या होगा, सब के साथ फिर से जाकर ये मिल जाएगा, तब ही जाकर ये एक चक्र का निर्मान करेगा, ठीक है, आजो चेक करते हैं, हल, सरवप्रथम हम, सी फाइव ग्राफ की सरंचना, सरंचना बनाते हैं, अर्थात, सबसे पहले अपने क्या करेंगे, सी फाइव ग्राफ की सरंचना तयार करेंगे, इसको कंस्टक्ट करेंगे अपन, और इसको कंस्टक्ट करने के लिए, पांच वर्टेक्स हे अपन इसके लिए ग्राफ बनाएंगे, जानते ही आपन डैट बना देता हूँ, इस तरीगे से बना देता हो लो, एक तो हो जाएगा V1, ये V1 ले लो, इसको ले लो V2, ये ले लो V3, एक ले लो V4 और एक ले लो V5, ये आपका समग्राफ कैसा है, C5 ग्राफ अब हम C5 ग्राफ का पूरक ग्राफ की सरंचना बनाते हैं अर्थात, अब आपको क्या बनाना है, C5 ग्राफ का पूरक ग्राफ अब लिए लिए कि tego len नहीं मिला हुआ है ना उन सब को मिलाना जैसे तनको V1, V2, V5 से मिला है ना विट्री से और V4 से V2 को मिलाना V5 V4 से V3 को मिलाना V1 V5 से V3 को मिलाना V1 से और साथ में V5 से यह जो ग्राफ है यह ग्राफ कैसा है C5 बार C5 बार ठीक है यही तो होगा देखे लो आराम से देखे लो यह C5 ग्राफ होगा आपको आसमा अब क्या देखना है कि यह दोनों को दोनों कैसा होना चाहिए तुलिकारी होना चाहिए और तुलिकारी है मतलब कि इस ग्राफ में नम्मर अफ वर्टेक्स कितने हैं 5 इसमें भी 5 है नम्मर अफ एजस काउंट करेंगे मैं तो ठीक है तो उन सबको अपन अब एक साथ ही लिख देते हैं कि एकिए टेक्ति एक्ति व एक कि व एकवस तो व ताफ एक ड़िका एक। एक अवगा वगिए वगा एकने हाविए E dash में, E bar में एकी चीज है, 1, 2, 3, 4, 5, इसमें तो 5 ही होगी, 1, 2, 3, 4, और ये 5, होगी पांची सके अंदर, पांची ही तोटल, अब देखलो, थर्ड वाला पार्ट, degree of V, summation, सबका योग कर लेते हैं, V1 की कितनी है, 2, V2 की भी 2, V3 की भी 2, इसकी भी 2, इसकी भी 2, यहने देखो 2, तो 4, दो 6, तो 8, तो 10, इसकी तो है 10, summation, degree of V, V, dash कर दो, हलागी बार में दे रखे हैं अपन, इसको अपन, dash ही नाम देते हैं, V1 की रेको 2, इसकी भी 2, 4, V3 की भी 2, V4 की भी 2, और V5 की भी 2, इसके भी total कितनी हो जाएगी, आपका समय, 10, इसके भी कितनी हो जाएगी, total 10, जो की तुल्यकारी है, अर्थात, C5 ग्राफ स्वयम पूरक ग्राफ है, स्वयम पूरक ग्राफ है, C5 लिया हूँ, यहनि अब आप लोगं को क्या के देखना है, चेक करना आप लोग, C3, C4, C6, K3, K4, K5, इन समय आप लोग टाइम पास कर लेना, देख लेना कौन सा होगा, कौन सा नहीं होगा, बागी इन में से कोई सा भी नहीं होगा, फिर भी आप लोग इसके लिए चेक कर सकते हो, इसके लिए अलग लग आप लोग देख सकते हो, देख लो, इन सभी में होगा, तीन है, तो कम से कम तीन तो होने चीए, K वाला क्या होता है, पूर्ण ग्राफ देहां रखना है, K वाली जो स्रीज होती है, K N इसको अबन बोलते हैं, पूर्ण ग्राफ, K को स्रीज को अबन बोलते हैं, पूर्ण ग्राफ, K N वाले पार्ट को, पूर्ण ग्राफ, ठीक है, तो K N वाले को अबन पूर्ण ग्राफ नाम देंगे, और इस वाले को नाम अपन देंगे, शिम्पल जो है इं ग्राफ वोग रहेगा आज टी जी, तो CN वाला पार्ट as it is और EA वाला पार्ट भी रहेगा आप गास में as it is ठीक है इसको बन क्या बोलते हैं पूर्ण ग्राफ इस वाले पार्ट क्लिए रहे है चलो फिर बांकिया बन नेक्स लेक्शन में करते हैं थैंक यू